नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पायल रावत और आप देख रहे हैं Prime News 24। उत्तर प्रदेश, गोवा, मणिपुर, पंजाब और उत्तराखंड विधानसभा चुनाव के लिए मतगणना आज सुबह आठ बजे से शुरू होगी। पाँच राज्यों के अलावा असम की माजुली विधानसभा सीट पर हुए उपचुनाव के लिए भी मतगणना आज ही होगी। उत्तराखंड में बीजेपी की कोशिश सत्ता बरकरार रखना तो कांग्रेस का प्रयास सत्ता पर काबिज होने का है। देखना यह है कि मौजूदा सीएम पुष्कर सिंह धामी अपना सिंहासन बचा पाएँगे या फिर कांग्रेस बाजी मार लेगी। उत्तराखंड में विधानसभा की कुल सत्तर सीटें हैं। प्रमुख चेहरों में खटीमा से बीजेपी के पुष्कर सिंह धामी, लाल कुआँ से कांग्रेस के हरीश रावत, चौबटाखल से बीजेपी के सतपाल महाराज, गंगोत्री से आम आदमी पार्टी के कर्नल अजय कोठियाल और सितारगंज से बीजेपी के सौरभ बहुगुणा की प्रतिष्ठा दांव पर है। तो वहीं दूसरी ओर हरीश रावत की बेटी अनुपमा, विधायक कुंवर प्रणव चैंपियन की पत्नी कुंवरानी देवयानी, यशपाल आर्य के बेटे संजीव आर्य व विधायक हरभजन सिंह चीमा के बेटे त्रिलोक सिंह चीमा के नतीजे पर भी सबकी निगाह लगी है। पहली बार पूरे दमखम से मैदान में उतरी आम आदमी पार्टी मतदाताओं के दिलों में कितनी जगह बना पाई है। नतीजे बताएँगे कि अब आने वाले समय में आप उत्तराखंड में किस स्थिति में रहेगी और भविष्य में उसका एक्शन प्लान क्या रहेगा। आज जब स्ट्रांग रूम से ईवीएम बाहर निकलेंगी तो तय होगा कि पूर्ण बहुमत की मज़बूत सरकार बनेगी या गठबंधन की। आज सुबह आठ बजे से मतगणना शुरू हो जाएगी और दोपहर दो से तीन बजे तक पूरे नतीजे आने की संभावना है। आपको बता दें, उत्तराखंड में सत्तर विधानसभा सीटों के लिए चौदह फरवरी को एक चरण में वोटिंग हुई थी। कुछ एग्जिट पोल में भाजपा या कांग्रेस को उत्तराखंड में बहुमत मिलने का अनुमान जताया गया है, लेकिन ज्यादातर में दोनों प्रमुख राजनीतिक दलों के बीच कांटे की टक्कर या त्रिशंकु विधानसभा की संभावना व्यक्त की है। ऐसे परिदृश्य में सरकार बनाने में निर्दलीय आम आदमी पार्टी, समाजवादी पार्टी, बहुजन समाज पार्टी और उत्तराखंड क्रांति दल जैसे क्षेत्रीय दलों से विजयी प्रत्याशियों की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाएगी। Prime News 24 के लिए पायल रावत की रिपोर्ट।